मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि अब मैं समाकलन के सिर्फ बड़े सवाल पकड़ पकड़ के ला रहा हूँ और आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो अगर आप एग्जाम में छः नंबर वाला, चार नंबर वाला करना चाहते हो कॉन्फिडेंस के साथ, तो आप मेरी वीडियो के साथ बने रह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि समझ में आने की तो गारंटी लेता हूँ मैं। और आप इस बात की गारंटी लेंगे कि नहीं लेंगे, वीडियो पूरा देखने वाले समझेंगे, अधूरा देखने वाले नहीं समझेंगे। तो जब भी मेरी वीडियो देखो अंतिम मिनट तक देखो, उसके बाद comment में लिखो। देखो कुछ करोगे तभी कुछ पाओगे। सिर्फ गाना बजाना, नाच गाना की तरह से क्लास की वीडियो देखने से कुछ हासिल नहीं होगा, सिर्फ इरिटेशन हासिल होगा। चलिए उपदेश ज़्यादा नहीं देंगे, सीधे सीधे हम आते हैं मेन टॉपिक पर। आज का सवाल है x square cos square x d x समाकलन करना बेटा। आपके बोर्ड परीक्षा में ये पूछा जाता है, जानते हो कितने नंबर का ये पूछा जाता है? छः नंबर का। दो फलन का गुणनफल वाला समाकलन है, तो पहले तो जज फैसला करेगा कि पहला फलन कौन बनेगा और दूसरा फलन कौन बनेगा। तो जज कहाँ है? जज यहाँ है। आई लेट, आई लेट का नियम मैंने आपको बताया था, कौन कौन देखा है मेरा आई लेट वाला नियम? मैंने बोला था कौन कौन आई लेट के नियम से प्यार करता है, comment में लिखो। बहुत सारे बच्चों ने लिखा है, मैंने सबका comment देखा है। आई मतलब इनवर्स त्रिकोणमिति, एल मतलब लघुगणक, ए का मतलब अलजेब्रा बीजगणित, टी मतलब त्रिकोणमिति, ई मतलब एक्सपोनेंट, ई की पावर एक्स वाला। तो भाई साहब सबसे पहले क्या इनवर्स वाला सवाल है क्या इसमें? नहीं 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 छोड़िए। लाग है क्या इसमें? नहीं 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 छोड़िए। Algebra A B C D X Y Z है क्या? हाँ ये है। तो मिल गया आपका ये, तो ये आप पहला फलन, ये आपका क्या होगा? पहला फलन। अब उसके आगे चलेंगे, इसके बाद आता है ये टी, इसके बाद है त्रिकोणमिति, तो बाद वाले को दो नंबर कहेंगे, दो नंबर फंक्शन, बाद वाले को दो नंबर फंक्शन। अब फैसला आ गया कि कौन पहला फलन रहेगा, कौन दूसरा फलन रहेगा। अरे जब फैसला आ गया तो अब एक्शन लो, आगे बढ़ाओ, सूत्र लगाओ। लेकिन यहाँ पर समस्या है भाई, कास स्क्वायर का तो सूत्र में नहीं होता समाकलन में। अब क्या होगा? कोई बात नहीं, त्रिकोणमिति में एक सूत्र के अनेक सूत्र होते हैं, तो अब कास स्क्वायर का सूत्र लगाएंगे हम।
कास स्क्वायर का सूत्र होगा कास टू एक्स बराबर two cos square x minus one, minus one इधर आएगा, इस तरह से होगा, और ये लिख देंगे two cos square x. Two इधर आएगा, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। अब ये जो है जिसको मैंने घेर दिया, ये सूत्र है किसका, इसका सूत्र ये है, इसकी जगह पर ये लिखेंगे तो जिसको जिसको नहीं मालूम है वो आज से पता कर लेगा, आज से जान जाएगा, आज से लिख लेगा कि कास स्क्वायर एक्स का ये सूत्र होता है। तो इसकी जगह पर हम इसको अब क्या करने जा रहे हैं, लिखने जा रहे हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए चलिए भाई, one plus cos two x upon two d x. अब बटे का दो एकदम बाहर निकाल दीजिए इधर। अब integration भी लगा लीजिए, इसका इसमें गुणा करिए, इसका इसमें गुणा करिए, हम्म, यहाँ डी एक्स लगाइए। अब आपका एक सवाल दो अलग-अलग सवालों में बंट गया, मतलब एक से दो हो गए। सवाल एक था, हल करते करते दो पार्ट में बट गया। दोनों पार्ट को अलग-अलग सॉल्व करते हैं। ध्यान दीजिएगा, एक्स स्क्वायर डी एक्स, ये वाला डी एक्स एक साथ लिख दिया मैंने, प्लस एक बटे दो का गुणा यहाँ भी होगा, और जे वाला मैंने यहाँ भी लिख दिया। अब आपको स्पष्ट पता चल गया होगा कि एक सवाल यहाँ है, एक सवाल यहाँ है, ये अकेला फलन है और ये दो फलन है, तो इसमें दो फलन का गुणनफल वाला रूल लगेगा। एक बटे दो एक्स स्क्वायर का समाकलन क्या होगा, एक्स पे घात तीन बटे तीन होगा, इसमें एक घात बढ़ जाएगा, एक्स पे घात तीन बटे तीन, ठीक है, प्लस एक बटे दो। अब दो फलन का गुणनफल वाला काम यहाँ पे होने वाला है। ये आपका पहला फलन, ये दूसरा फलन, अभी मैंने समझाया ना हाईलाइट का नियम, उसी के हिसाब से ये पहला फलन जैसे है वैसे ही रहेगा। इसका समाकलन कॉस दो एक्स का समाकलन साइन दो एक्स बटा दो होगा, साइन दो एक्स बटा दो। फिर समाकलन चिन्ह लगा के पहले का अवकलन एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स होगा और कॉस दो एक्स का समाकलन साइन दो एक्स बटा दो होगा। और ये डी एक्स और ये बड़ा ब्रैकेट बंद है। बड़ा ब्रैकेट मैंने एक बटा दो के लिए लगाया है, ठीक है। अच्छा आप देखिए ध्यान से, ये तीन दूनी छः, एक बटे छः एक्स पे घाते तीन प्लस, अगर हम कहें, ध्यान दीजिएगा मेरी बात को, अगर हम ये कहें कि हाँ एक बटे दो का अंतर गुणा कर लो, सिंपल सी बात है, इसे एक बटे दो का अंदर गुणा करोगे दो कट जाएगा, एक्स स्क्वायर बचेगा, साइन टू एक्स बचेगा, ठीक है। और इस एक बटे दो का यहाँ भी गुणा होगा तो नीचे वाला दो कट जाएगा, ये बचेगा two x sine two x minus two x sine two x d x. अब यहाँ पर फिर से दो फलन का गुणनफल काम करेगा, यहाँ पर फिर से दो फलन का गुणनफल वाला फार्मूला काम करेगा। तो आप लोग तैयार हैं ना उसको सीखने के लिए, जानने के लिए, समझने के लिए और बूझने के लिए। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अब उसको फिर से हम लोग करते हैं। अब इधर वाला मिटा दें क्योंकि ये तो सिर्फ सूत्र है ना। एक बात और है, अगर आपका मैथ एकदम से कमज़ोर है और आपका बजट भी लो है, ऑफलाइन कहीं कोचिंग नहीं कर सकते हैं, या तो समय नहीं है या तो संसाधन नहीं है, मुझसे पढ़ना चाहते हैं बहुत कम फीस में, पूरा एक साल का मैं आपको सिलेबस पढ़ा दूंगा। उसके लिए आप क्या करेंगे, मेरे इस नंबर पे कॉल करेंगे, तो जो भी बच्चा कॉल करेगा बात होगी मेरे स्टाफ से चाहे मुझसे, और कोर्स मिल जाएगा, ट्यूशन उशन नहीं जाना पड़ेगा। अब यहाँ आते हैं एक बटे छः एक्स क्यूब, फिर क्या होगा x square sine two x, फिर क्या होगा माइनस दो, ये दो फलन का गुणनफल लगा दीजिए, माइनस दो बड़ा ब्रैकेट में पहला फलन वैसे, दूसरे का समाकलन साइन टू एक्स का हो जाएगा minus cos two x upon two, x cos two x upon two, वो भी किसमें माइनस में, फिर माइनस चिन्ह लगा के पहले का अवकलन दूसरे का समाकलन, तो एक्स का अवकलन वन हो जाएगा, साइन टू एक्स का समाकलन minus cos two x upon two, ये भी माइनस में है, यहाँ भी माइनस है, यहाँ तो प्लस हो जाएगा, और डी एक्स। आ जाइए इधर, एक बटा छः x cube plus x square sine two x minus, अगर हम इसका अंदर गुणा करें तो ये दोनों प्लस हो जाएंगे, दो दो कट भी जाएगा, तो plus x cos two x. और यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक बटे दो किनारे है, कॉस टू एक्स का समाकलन क्या होता है, sine two x upon two, cos two x का समाकलन क्या होगा, sine two x upon two. और ये एक बटे दो पहले से था तो नीचे चार हो जाएगा, ठीक है। और इस दो का गुणा भी तो अंदर होना है, तो ये चार नहीं होकर के दो ही रहेगा, दो का अंदर गुणा होगा दो कट जाएगा, एक दो और आ जाएगा, प्लस में सी, बस इतना ही इसका आंसर है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इसके उत्तर में कहीं कोई दिक्कत है तो comment में लिखिएगा, मैं उस पर अमल करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में इसको ठीक कर दूंगा, ठीक है। अलग-अलग तरीके से अलग-अलग इसके आंसर आ सकते हैं।